पीस तरी पार्टी आपके साथ ने उजिए तीन मंदे प्रदेश रती इस गड़ पर वक्तो शला फटा पर अंदास में खबरों पर नसुट बाल डालने का उससे पहले एक बड़ी खबर मोहन सरकार ने बड़ा फैस्सा लिया दरसल आनलाइन भेजे जाएंगे सभी तरह के सम रहा है दरसल इसके लिए संबंधित विभाग को मुख्यमंत्री ने बधाई भी दी है इलेक्ट्रोनिक माध्यम से समन देने का फैस्ता किया गया दरसल आनलाइन समन भेजने वाला पहला राज्य होगा मध्यप्रदेश इस समन के समद्ध में गजट इस्तिमाल नहीं करने वालों पर माने नहीं इसे इन सारी विभुस्ताओं का पालम किया जाते हैं मेरी अपने और से रखना लजी के इस नए फैरों के लिए विद्धान को बढ़ाई और बात करेंगे हमारे से योगी शैलिंदर भदौरिया इस वक्त हमारे साथ जुड़गें शैलिंदर अपनी तरह का ये पहला कदम उठाया जाने वाला राज्य है जिसमें अब इलेक्ट्रोनिक माध्यम से समन भेजे जाएंगे इस पर क्या कुछ आमुल चुल परिवर्तन किया गया है क्या बदलाव किया है कैसे इसे इंप्लिमेंट किया जाएगा देखें बिलकुल आपने ठीक कहा कि ओनलाइन समन तामील कराने वाला मध्यप्रदेश पहला राज्य होगा इसको लेकर देखें तमाम जो तयारियां है वो ग्रह बबाग के तरफ से की जा रहे थी और उन तयारियां यह कहें कि पूरा जो है वो परिष्ण किया गया किस तरीके से इसको समन को तामील कराया जाएगा कौन-कौन लोग इसमें आ सकते हैं जो लोग गजटी जप्यों लोग इं Stage ंजक्रिक नहीं करते हूं जिनका इमेल को सब कर दीया गया है कि जो आपरादी जो लोग भी एजनका आ डेंदिश और सबसे बड़ी चुनोती होती है बारंट की तामील कराना क्योंकि जब भी कोई पुलिस कर्मी बारंट लेकर उनके घर मौझूद पहुंसता है तो घरवालों के दौरा यह कह दिया जाता है कि वह घर पर मौझूद रही हो और ऐसे में जब संबन जो है या बारंट जो है वो तामील नहीं हो पाता है ऐसे में कोट की फटकार लगातार मद्रदेश पुलिस को भी जहिलने पड़ती है और यही कारण है कि अब नया तरीका यह जो बदलते भारत के तौर अपने डिजिटल भारत क हो चुका है और उस बारंट की तामीली के बाद अगर आप कोट में हाजर नहीं होते हैं थाने में हाजर नहीं होते हैं तो नियाम अनुसार आप पर कारवाई भी की जाएगी तो मद्रदेश सरकार के बड़ा कदम इसे कहा सकता जिस सरीके से प्रधान मंत्री नरेंदर मोध लगाता डिजिटल भारत की बात करते हैं तो उस कड़ी में एक बड़ा कदम यह माना जाया सकता है कि यह जो अब जो पुलिस प्रिक्रिया जो है बारंट कामीली की अब ऑनलाइन होगी इसको लेकर मद्रदेश के मुखमंत्री डॉक्टर मोहन यादब ने ग्रह बभाग के अब बड़े बदलाव की और इशारा कर रहा है और अब पुलिस को समन भीजने के बाद बार बार चक्का लगाने की आउशकता नहीं है और समन की तामेल वाटसैप या इमेल पर भीजने के साथ ही मानने जाएगी पढ़ते आगे 36 गड़ शराब घूटाला से जुड़ी एक बड़ी खबर आ रही है सभी आरोपियों की आच्छी काउं को हाई कोट ने खारिच किया डिविजन बेंच ने फैस्ता सुनाया पूर वाई एस अनिल टूडेजा अरुन पती तुत्रिपाठी अन्वर धेबर व उमेश मौरिया हमारे से होगी इस जुड़के हमारे साथ बात करेंगे उनसे उमेश क्या डिटेल्स मिल पा रही है अभी हाई कोट ने जो याची काउं को खारिच किया तो उसके बाद अब क्या अस्तिती बन रही है बिलकुल आसी जी दिखी ये बहुँ चर्चित सराब गोटेले का मामला था जिस पे पूर आईये से अनिल टूटेजा उनके बेटे यस टूटेजा इसके अलावा एपी त्रिपाठी जो आपकारी आयूकत थे इसके अलावा अन्वर धेबर ये तमाम विदू गुपता समे 10 जुलाई को हुई थी हाई कोट ने पूरे मामले के सुनवाई करते हुए फैसले को सुरक्षित रखा था चुकि आज इस पूरे फैसले को उन्होंने सुनाते हुए ये काई दिया है कि इनकी जो याचिका है इसे खारिज कर दी गई है तो निश्चीत रूप से का जा सकता जो अन्य जो आरोपी बने हैं उनको लगा है और ये पूरा जो मामला है प्रदेश में बहुत चर्चित जो सराब घोटाला मामला था उस मामले को लेकर इनके उपर फाई यार दच की गई थी और इसी फाई यार दच को खारिज करने की मांग को लेकर इन्होंने याचिका लगायती जिस पर बड़ा फैसला सुनाते हुए इनकी याचिका को हाई कोट ने खारिज कर दिया जी चली बहुत शुक्रिया आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए